बच्चों, हमने अपनी लास्ट वीडियो में पार्ट तीन पड़ा था, जिसका नाम है हम और हमारा भोजन आप लोगोंने भी पार्ट धुराया होगा ना, हमने पड़ा था कि सरीर को स्वस्त रखने के लिए अच्छे भोजन के अलावा व्यायाम, स्वर्चिता, विष्टराम और मनुरंजन की भी आवशक्ता होती है और हमने ये भी पड़ा था कि जंक पूर्ड नहीं काना चाहिए, ये हमारे सरीर के लिए हानिकारत होते हैं पॉस्टिक भोजन में 6 तत्व होने चाहिए, आएए अब हम पड़ते हैं इन तत्वों की क्या उप्रगिता है और हमारे सरीर के लिए ये क्यूं जरूरी है बच्चों, कुछ पडार्ट तो ऐसे होते हैं, जिन में अधिक से अधिक तत्व होते हैं हम जो कुछ भी खाने योग्य पडार्ट खारते हैं, उन सब में कोई न कोई गुण होता है वो हमारे लिए योगी होते हैं, जैसे दही, दूद, पॉस्टिक भोजन माना जाता है दूद में ये सभी गुण पाए जाते हैं तो बच्चो आप रोज दूद पीते हैं न, आपकी ममी आपको रोज दूद पी निकले बोलती होगी कौँकि बच्चो दूद में बहुत जादा पॉस्टिक भोजन माना जाता है बच्चो प्रोटीन सरीर के विकास और टूट फूट की मरमत करता है वसा और कार्बोहाइटर्ट से हमारे सरीर को शक्ती मिलती है उर्जय मिलती है जिससे हम अपना काम कर सकते हैं इससे एक प्रकार की गर्मी भी प्राप्त होती है अधिक मात्रा में वसा खाने से या सरीर में जमा हो जाती है जब सरीर में वसा की कमी हो जाती है तो यहां जमा हुई वशा हमें सक्ति प्रदान करती है, उर्जा देती है बच्चो आपने बहुत सारे विटामिन के नाम सुने होंगे जैसे विटामिन A, B, C, D आदी इन सब का होना हमारे सरीर में बहुत जरूरी है अगर इनकी कमी होगी तो हम बिमार हो जाएंगे जो अगर हमारे सरीर में विटामिन A की कमी होगी तो उससे हमारी आखे कमजोर हो जाती है हमें आखो के रोग लग जाते है इसलिए हमें विटामिन A की कमी को पूरा करने के लिए अपने भोजन में दूद, मखन, गाजर और हरी सबजियों को समलित करना चाहिए बच्चो विटामिन B भी हमारे भोजन के पाचन में साइता करता है और विटामिन B हमें गेहू, जो, चावल, आदी भोजन से मिलता है तो इसको भी हमें इन चीजों को भी हमें गेहू, जो, चावल, आदी को भी हमें खाना चाहिए जिसे हमें विटामिन B मिले विटामिन C की कमी से हमारे मसूडे कमजोर हो जाते हैं, दातों के रोख हो जाते हैं इसकी कमी को पूरा करने के लिए हमें अपने भोजन में संत्रा, नीमू, आवला, आदी, खटे फलो का सेवन करना चाहिए तो बच्चो सारे खटे फलो से हमें विटामिन सी मिलता है और इसका हमें अपने खाने पे भरपूर उप्योग करना चाहिए जिससे हमारे दान मजबूत रहें विटामिन डी हमारे दातों और हडियों को मजबूत रखता है खनीश लवन हमारे सरीर के लिए विकास के लिए आवश्यक होता है क्योंकि जितना हम खनीश लवन खाएंगे तो हमारा सरीर और विकास करेगा और बढ़ेगा आयोडिन हमें नमक से मिलता है लोहा हरे पत्ते वाली सबज़्यों से मिलता है जितनी हम हरी सबज़्यों खाएंगे हमारे ब्लड में हमारे खून में लोही की मात्रा बढ़ेगी ये हमारे सरीर के विकास के लिए आवश्यक है बच्चो विभीन प्रकार के विटामिन युग भोजन ग्रहन करने से सरीर को रोग नहीं लगते मतलब हम बिमार नहीं होते अगर हम जितने विटामिन युग खाना खाएंगे तो हम बिमार नहीं होंगे अलग अलग तरह के फल और सब्जियां खाने से हमें रोज नए-नए पॉस्टिक तत्व मिलते हैं तो बच्चों आपको अपने खाने में फल और सब्जियों को सामिल करना चाहिए रोज फल और सब्जियां खानी चाहिए इनसे रोगों के किटाणू नस्ट हो जाते है जल से सरीर की सफाई होती है जल अधिक मात्रा में पीना चाहिए हमें बच्चों कम से कम सातर ग्लास, साफ पानी पीना चाहिए जिससे हमारे सरीर की गंदगी निकल जाती है ये पॉस्टिक तत्व, दूद, फलो तथा सबजियों में पाई जाते हैं इनका अधिक से अधिक सेवन करना चाहिए तब हम स्वस्थ रह सकते हैं तो बच्चों आपको रोज अपने खाने में फल और सबजियां सामिल करने चाहिए और रोज दूद जरूर पीना चाहिए तब ही आप हैल्दी रहेंगे और आपका सरीर स्वस्थ रहेगा और आप बिमार नहीं पढ़ेंगे बच्चों अब हम इस पार्ट के कठिन शब्द करेंगे जो आपको अपनी हिंदी लिट्रेचर की नोट बुक में करना है तो बच्चों आपको आज की डेट डाल के पार्ट का नाम लिखना है हम और हमारा भोजन और हैडिंग डालनी है कठिन शब्द तो बच्चों आईए देखिए कठिन शब्द कौन कौन से है पहला है सार्थक, दूसरा है स्वच्चिता, तीसरा है आवशक्ता, चौता है पौस्टिक, पांचवा है मनुरंजन, छटा है व्यायाम, सातवा है चर्बी, आटवा है हानिकारत, नवा है निरोग, और दसवा है किटानू मैं इनको दूबारा से दोराती हूँ सार्थक, स्वच्चिता, आवशक्ता, पौस्टिक, मनुरंजन, व्यायाम, चर्बी, हानिकारत, निरोग, और किटानू बच्चो, आपका दूसरा अभ्यास कार्या, आपकी बुक का, पेस नंबर 19 का प्रश्ण का है, जिसमें सही उत्तर चुनिए इसमें आपको बच्चो तीन आप्शन दिये हैं, जो सही है, उसको आपको टिक लगाना है, और ये कार्या आपको अपनी बुक में करना है पहला प्रश्ण है, विटामिन युक्त भोजन से क्या फाइदे हैं, इसके आप्शन दिये हैं, हम सुन्दर लगते हैं, स्वस्थ रहते हैं, साफ सुत्रे लगते हैं, तो पता है ना, इसका उत्तर आपको स्वस्थ रहते हैं, तो खाव में आप क्या करोगे, टिक करोगे बता है भोजनकी, तो भोजनकी में आप टिक करेंगे, तीसरा है संत्रा, नीमू, आमला, आदी, खटे, फलो में कौन से विटामिन मिलता है, तो बच्चो बताने कौन से विटामिन मिलता है, विटामिन C, तो इसको आप टिक करेंगे, बच्चो आपको केवल कटिन शब्द हि पूरा करेंगे तब तक आप अपना ख्याल रखें और पौस्टिक भोजन खाएं बाए कि पूस्टिक दूस्टिक भोजन खाया रखें झाएं अपनाया रखें झाल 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 व, विल्फेश झाल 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 प।